ये कहानी शुरू होती है और हम एक magical forest को देखते हैं जो कि दो हिस्सों में बटा हुआ था forest के एक हिस्सों में परियां रहा करती थी जिसकी वज़े से forest के उस हिस्से को fairy land कहा जाता था और वहीं forest के दूसरे हिस्से में demons रहा करते थे जिसकी वज़े से फॉरिष्ट के उस हिस्से को डार्क फॉरिष्ट कहा जाता था डार्क फॉरिष्ट और फेरी लैंड के बॉडर पर खुबसूरत प्रिम रोज फ्लावर खिलते थे जिनकी मदद से एक ऐसा मैजिकल लिक्विड बनाया जा सकता था जिसकी इस्तिमाल से किसी को भी किसी दूसरे के प्यार मिलाया जा सकता था अगले सीन में हम फेरी लैंड की राजकुमारी मैरियन को देखते हैं जो कि फेरी लैंड में उड़ते हुए फेरी लैंड की खुबसूरती को देख रही थी लेकिन उस दोरान वो अंजाने में डार्क फॉरेश्ट में चली जाती है वहाँ पर आने के बाद मेरियन बुरी तरह से डर गई थी क्यूंकि डार्क फॉरेश्ट के खतरना क्रिएचर को लगता है कि राजकुमारी मैरियन डार्क फॉरिस्ट में प्रिम्रोज फ्लावर को लेने के लिए आई है इसलिए वो राजकुमारी मैरियन पर हमला करना स्टार्ट कर देते हैं राजकुमारी किसी तरह उन डरावने क्रियेचर के हमले से बचकर वहां से निकल जाती है उसके वहां से जानी के बाद वो creature डार्क फोरिस्ट के King Bob के पाथ जाते हैं और उसे सारी बाते बताते हैं King Bob राज कुमारी मैरियन के डार्क फोरिष्ट में आने और प्रिम्रोज फ्लावर के खिलने की खिलने की खबर सुनकर बहुत गुस्सा होता है क्योंकि उसे प्यार करने वालों से नफरत था इसलिए वो अपने सैनिकों से सारे प्रिम्रोज फ्लावर को नश्ट करने के लिए कहता है ताकि प्रिम्रोज की मदद से कोई भी प्यार का मैजिकल लिक्विड ना बना पाए बॉब जहां प्यार और प्यार करने वालों से नफरत करता था वहीं उसकी मॉम चाहती थी कि डार्क फोरेश्ट भी हरा भरा और खुबसूरत बन जाए और वहां रहने वाले सारे क्रेचर एक दूसरे से प्यार करे उसकी मॉम उसको इस बारे में समझाती भी है लेकिन बॉब के उपर उनकी बातों का कोई असर नहीं होता अगले सीन में हम फेरी लैंड के सेना पती रोलैंड को देखते हैं जिसके साधी राजकुमारी मेरियन के साथ होने वाली थी राजकुमारी मेरियन रोलैंड को पसंद करती थी इसलिए वो इस बात से काफी खुश थी और रोलैंड भी राजकुमारी मैरिन से साधी करने के लिए काफी एकसाइटेड था राजकुमारी की बहन जिसका नाम डौन था वो राजकुमारी को वहाँ से चलने के लिए कहती है क्योंकि जल्दी उसकी साधी होने वाली थी और उन्हें अभी बहुत तैयारिया करनी है इसी दोरान राजकुमारी को एक प्यारासा फ्लावर मिलता है तो वो उस फ्लावर को लेकर रोलैंड के पास उसे देने के लिए जाती है लेकिन जब वो उसके पास जाती है तो देखती है कि रोलैंड एक दूसरे फैरी के साथ था राजकुमारी मेरिन को अब पता चल गया था कि रोलैंड उससे प्यार नहीं करता क्योंकि वो तो सिर्फ साही ताकत हासिल करने के लिए राजकुमारी से साधी करना चाता था सच्चाई का पता चलने के बाद राजकुमारी बहुत दुखी होती है और वहां से चली जाती है रोलैंड राजकुमारी को वहाँ से जाते हुए देख लेता है जिससे वो समझ जाता है कि राजकुमारी को उसकी सचाई का पता चल गया है रोलैंड के सचाई का पता चलने के बाद राजकुमारी का दिल अब पूरी तरह से तूट चुका था इसलिए अब वो अपनी लाइफ में कभी भी प्यार ना करने का फैसला करती है और अपनी सिश्टर डॉन को बता देती है कि वो साधी नहीं करेगी राजकुमारी इसके बाद युद्ध कला सीख कर खुद को पहले से मजबूत बनाने की कोसिस करती है ताकि वो एक बहतर युद्धा बन सके अगले सीन में हम राजकुमारी डॉन को देखते हैं जो सनी नाम के अपने एल्फ फ्रेंड के साथ इंज्वाई कर रही होती है सनी राजकुमारी डॉन को पसंद करता था लेकिन वो डॉन को इसके बारे में बता नहीं पाता क्योंकि उसे पता था कि उसका और राजकुमारी डॉन का कुछ भी होने वाला नहीं लेकिन फिर भी वो राजकुमारी डॉन को हर समय खुस रखने की कोसिस करता था अब राजकुमारी डॉन और सनी जब साथ में होते तो उनके उपर एक लिजार्ड हमला कर दीता है वो दोनों अपनी जान बचा कर वहाँ से भागने लगते हैं लेकिन तभी वहाँ पर राजकुमारी मैरियन आ जाती है जो बड़े ही बहादूरी से उस लिजार्ड से लड़ती है और एक पेड़ की टहनी की मदद से लिजार्ड को वहाँ से दूर फेक देती है सनीस दोरान लिजार्ड से बचकर भागती हुए डार्क फॉरेस्ट में चला गया था लेकिन राजकुमारी मैरियन सनी को डार्क फॉरेस्ट से बचा कर बाहर ले आती है और उसे समझाती है कि डार्क फॉरेस्ट में जाना उसके लिए खतरनाक साबित हो सकता है मेरियन सनी को सूगर प्लम फेरी के बारे में बताती है जिसे बॉब ने सालों पहले अपने राजज में कैद करके रखा था क्योंकि सूगर प्लम प्रिम रोज की मदद से एक ऐसे मैजिकल लिक्विड को बना सकती थी जिसके इस्तमाल से किसी को भी प्यार में गिराया जा सकता था अब उनके पास जब प्रिम रोज फ्लावर की एक पंखुडी गिरती है तो वो सबी डर कर वहाँ से भाग जाते हैं अगली सीनवे हम रोलाइंड को देखते हैं जो राजकुमारी मेरियन के अपने दूसरे फैरी के साथ अफैर के बारे में पता चलने के बाद उन्हें मनाने की कोसिस करता है लेकिन राजकुमारी रोलाइंड की बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देती और उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है अब रोलाइंड के साथी उसे प्रिम रोज फ्लावर से बनने वाले मैजिकल लिक्विड के बारे में बताते हैं जिसकी मदद से किसी को भी अपने प्यार में गिराया जा सकता था और अगर रोलाइंड किसी तरह उस लिक्विड को हासिल कर लेता है तो एक बार फिर से राजकुमारी उससे प्यार करने लगेगी अब रोलाइंड जब सनी को छुपकर डॉन को डांस करते हुए देखता है तो वो समझ जाता है कि सनी डॉन को पसंद करता है इसलिए रोलाइंड सनी को मैजिकल लिक्विड के बारे में बताता है जिसकी मदद से सनी को उसका प्यार मिल सकता था लेकिन इसके लिए उसे डार्क फॉरेस्ट में जाकर प्रिम्रोज के साथ सूगर प्लम फेरी से मिलना होगा क्योंकि सिर्फ वही मैजिकल लिक्विड बना सकती थी सनी अपने प्यार की खातिर ऐसा करने के लिए राजी हो गया था और प्रिम्रोज की एक पंखुडी को लेकर वो डार्क फॉरेस्ट में सूगर प्लम फेरी से मिलने के लिए निकल पड़ता है डार्क फॉरेस्ट के मसरूम राक्छसों को जब सनी के डार्क फॉरेस्ट में आने के बारे में पता चलता है तो वो ये बात अपने राजा बॉब को बता देते हैं बॉब ये जानकर बहुत गुस्सा होता और अपने सैनी को सनी को ढूणने के लिए भीजता है वही डार्क फॉरिस्ट में सनी को एक चूहा मिलता है जो उसके पास प्रिम रोज फ्लावर को देखकर समझ जाता है कि सनी आखरी डार्क फॉरिस्ट में क्यों आया है इसलिए वो उसे अपने साथ सूगर प्लम फेरी के पास लिजाता है चुहे को follow करते हुए सनी जब सुगर प्लम फेरी के पास पहुंचता है तो देखता है कि बॉब ने सुगर प्लम को एक magical आर्क में बंद करके रखा था सनी को देखकर सूगर प्लम डर जाती है क्योंकि अगर बॉब को इसके बारे में पता चला तो वो दोनों को मार देगा सूगर प्लम फेरी इसके बाद खुद को आजाद कराने के सर्थ पर प्रिम रोज फ्लावर की मदद से मैजिकल लिक्विड बनाना सुरू करती है और सनी को बताती है कि मैजिकल लिक्विड जिसके उपर भी डाला जाएगा वो सबसे पहले अपने सामने दिखने वाले व्यक्ती से प्यार करने लगेगा लिक्विड के बनने के बाद वादे के मुताबिक सनी सूगर प्लम फेरी को कैद से आजाद कर देता है लेकिन आजाद होने की खुसी में जब सुगर प्लम फेरी जोर से गाना गाने लगती है तो बॉब को उसके बारे में पता चल जाता है लेकिन बॉब के वहाँ पर आने से पहले सुगर प्लम फेरी के साथ किसी तरह वहाँ से बाहर निकल जाता है लेकिन इसका कोई भी फाइदा नहीं होता क्योंकि सनी तो किसी तरह वहाँ से भागने में काम्याब रहता है लेकिन बॉब सूगर प्लम को एक बार फिर से बंदी बना लिता है और जब उसे सूगर प्लम के बनाए गए मैजिकल लिक्विड के बारे में पता चलता है तो वो अपनी सीना के साथ उस लिक्विड को हासिल करने के लिए फेरी किंगडम की तरफ निकल पड़ता है वहीं दूसरी तरफ सनी किसी तरह डार्क फॉरिस्ट के हमलों से बचते हुए वापस से फेरी किंगडम में आ गया था जहां पर समय एक फेस्टिवल मनाया जा रहा होता है सनी के पास मैजिकल लिक्विड देखकर रोला इंड उससे डॉन के उपर उस मैजिकल लिक्विड का इस्तमाल करने के लिए के लिए कहता है लेकिन अब वहाँ पर डार्क फॉरिस्ट में सनी की मदद करने वाला वो चूहा भी आ जाता है जिसका नाम M था M ने मैजिकल लिक्विट के लिए ही सनी की मदद की थी इसलिए वो सनी से उस मैजिकल लिक्विट को छीनने की कोसिस करने लगता है लेकिन इस दोरान मैजिकल लिक्विट डॉन के उपर गिर जाता है और एम आखिरकार किसी तरह सनी से उस मैजिकल लिक्विट को छीन कर वहाँ से भाग गया था बॉब के सैनिक सनी को पकड़ लेते हैं और बॉब मैरियन के पास जाकर उससे गुस्से में कहता है इसलिए वो अपनी बेस्ट फ्रेंड सनी से डॉन को ढूणने के लिए कहती है और अकेले ही डार्क फॉरिस्ट के अंदर चली जाती है हालात बिगरता देखकर ओलैंड सभी से कहता है कि ये सब सिर्फ सनी की वज़े से हो रहा है और ओलेंड अकेले ही डॉन के साथ ही राजकुमारी मैरियन को डार्क फॉरिस्ट से बचा कर लाने का वादा करता है अब स़नी सारे अल्फ से अपनी गलती के लिए माफी मांगता है सनी अपने बेस्ट फ्रेंड से खुद की मदद करने के लिए कहता है सनी का बेस्ट फ्रेंड उसकी मदद करने के लिए तयार था जिसके बाद वो दोनों एम को पकड़ने के लिए निकल परते हैं ताकि मैजिकल लिक्विड को वो हासिल कर सके काफी मुस्किलों का सामना करने के बाद भी वो एम को पकड़ने ही पाते और वो खुद के ट्रैप में फस जाते हैं अब देखते ही देखते वहाँ पर एक जाइंट छिपकली आ जाती है जो सनी और उसके दोस्त को खाने ही वाली थी कि तब ही वहाँ पर एम आ जाता है जिसने मैजिकल लिक्विड उस जाइंट छिपकली के ऊपर डाल दिया था और क्योंकि छिपकली ने सबसे पहले सनी को देखा था इसलिए अब वो सनी से प्यार करने लगी थी एम एक बार फिर से मैजिकल लिक्विड लेकर वहाँ से भागने की कोसिस करता है लेकिन सनी के इस सारा करते ही जाइंट छिपकली एम को निगल जाती है और सनी बड़े ही असानी से मैजिकल लिक्विड को हासिल कर लेता है वहीं दूसरी तरह बॉब जब डॉन को डार्क फॉरिस्ट के अंदर लाने के बाद उसे कैद से बाहर निकालता है तो डॉन सबसे पहले अपने सामने बॉब को देखती है जिसके वज़े से वो बॉब से प्यार करने लगती है क्योंकि सुगर प्लम फेरी ने सनी को बताया था कि मैजिकल लिक्विड के संपर्क में आने के बाद अपने सामने दिखने वाले सबसे पहले वक्ती से प्यार हो जाता है बॉब डॉन के इस बदले हुए रूप को देखकर पूरी तरह से हैरान था और उसे खुद से दूर रखने की वो कोसिस करने लगता है क्योंकि डॉन बॉब से प्यार की बाते कर रही थी अगले सीन में हम रूलाइंट को देखते हैं जो मैरियन और डॉन को बचाने के लिए डार्क फॉरिस्ट के अंदर बढ़ रहा था इस समय सनी भी वहाँ पर मौजूद था जो रॉलाइंट से कहता है कि मैजिकल लिक्विड हासिल करने के बाद वो डॉन और मैरियन दोनों को बचा कर ले आएगा सनी की बात सुनकर रॉलाइंट बिल्कुल भी खुश नहीं था और सनी का मजाग बनाते हुए उससे मैजिकल लिक्विड हासिल कर लेता है सनी रॉलाइंट से कहता है कि चांड डुबने में जादा समय बाकी नहीं है इसलिए हमें सबसे पहले राजकुमारी मैरियन और डॉन को बचाना चाहिए इसके बाद वो दोनों राजकुमारी मैरियन और डॉन को बचाने के लिए निकल पड़ते हैं अगले सीन में हम राजकुमारी मैरियन को देखते हैं जो डार्क फॉरिस्ट के ढरावने और खतानाक क्रियेचर से बचते हुए आगे बढ़ रही थी और इस समय बॉब के सैनिकुन बॉक्स और क्रियेचर को अपने साथ बॉब के पास ले जा रहे थे जिनके ओपर मैजिकल लिक्विड का असर हुआ था मैरियन किसी तरह सबसे छुपते हुए बॉब के पास पहुँच जाती है जहां पर उन दोनों के बीच में एक खतनाक फाइट होती है लेकिन जल्दी उन दोनों को समझ में आ जाता है कि वो दोनों एक दूसरे को कभी भी हरा नहीं सकते इसलिए वो आपस में बात कना सुरू कर देते हैं बॉब इसके बाद राजकुमारी मैरियन को अपने साथ जगे पर लिजाता है जहां पर डार्क फॉरेस्ट के उन क्रियेचर को बंदी बना कर रखा गया था जिनके उपर भी मैजिकल लिक्विट का असर हुआ था राजकुमारी मैरियन उन क्रियेचर की हालत को देख कर समझ जाती है कि मैजिकल लिक्विट सभी क्रियेचर के लिए नहीं है बॉब इसके बाद राजकुमारी मेरिन को डॉन से मिलवाता है जिसे उसने कैद करके रखा था कैद से आजाद होने के बाद डॉन वापस से बॉब से प्यार भरी बाते करने लगती है और राजकुमारी मेरिन के साथ वहां से जानी से मना करने के बाद खुद को एक बार फिर से कैद कर लेती है क्योंकि मैजिकल लिक्विट की वज़े से अब वो बॉब से बहुत प्यार करती थी और किसी भी हाल में बाब को छोड़कर वो वहां से जाना नहीं चाहती थी अब वहां पर बाब की मॉम भी आ जाती है जो राजकुमारी मेरिन को बाब के साथ देखकर समझ जाती है कि वो दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं इसलिए उन दोनों को और भी करीब लाने के लिए उन्हे साथ में डिनर पर जाने के लिए कहती है। राजकुमारी मेरियन जब बॉब के साथ एक कमरे में डिनर करने के लिए जाती है। तो देखती है कि बॉब की मॉम ने उन दोनों के लिए पहले से ही उस कमरे को सजा कर रखा था लेकिन इसका कोई भी फाइदा नहीं होता क्योंकि बॉब और मैरियन दोनों को इसक से नफरत थी और वो दोनों आपस में प्यार की बुराई कर रहे थे अगले ही पल वहाँ पर सुगर प्लम फेरी एक बग के साथ आ जाती है जो उन दोनों को अपने मैजिकल लिक्विड के एंटी डोट के बारे में बताती है उन्हें एक हिंट देती है कि किस परकार बॉब लेडी बग से बहुत प्यार करता था और उसे पाने के लिए उसने मैजिकल लिक्विड का भी इस्तमाल किया था लेकिन इसका कोई भी फाइदा नहीं हुआ क्योंकि लेडी बग किसी और से सच्चा प्यार करती थी और वो बॉब को छोड़ कर चली गई मैरियन ये सुनकर समझ जाती है कि अगर डॉन को किसी और से सच्चा प्यार हो गया तो मैजिकल लिक्विड का असर पूरी तरह से खत्म हो जाएगा क्योंकि सच्चा प्यार ही मैजिकल लिक्विड का एंटी डूट था बॉब इस समय काफी दुखी था और वो मैरियन को बताता है कि वो इतना जादा अगली है कि कोई उसे पसंद नहीं करता उसकी बाते सुनकर राजकुमारी मैरियन उससे कहती है कि असली खूबसूरती चेहरे से नहीं बलकि साफ मन से होती है अब कहीं न कहीं बॉब और मैरियन एक दूसरे को पसंद करने लगी थे क्योंकि उन दोनों के विचार एक दूसरे से काफी मिले जूले थे बाब इसके बाद मैरियन को अपने साथ डार्क फॉरिष्ट को एक्स्प्लूर कराने के लिए ले जाता है जिसके दौरान मैरियन डार्क फॉरिष्ट की खुबसूरती को देखकर पूरी तरह से हैरान थी वो बाब के साथ खूब इंजॉय करती और काफी खुश थी लेकिन इस दौरान बाब रोलैंड को अपनी सेना के साथ डार्क फॉरिष्ट में आते हुए देख लेता है वो ये देखकर बहुत गुस्सा होता और मैरियन को अकीला छोड़ कर वहां से चला जाता है क्योंकि उसे लगता है कि ये सब मैरियन का ही प्लैन था और उसने ही अपनी बातों में उसे उलज़ा कर रखा ताकि रोलैंड अपनी सेना के साथ डार्क फॉरिष्ट के अंदर आ सकी बाब जब रोलैंड के पाथ जाता है तो रोलैंड उससे मैजिकल लिक्विड के बदले राजकुमारी डॉन और मैरियन को आजाद करने के लिए कहता है अब वहां पर मैरियन भी आ जाती है जो बाब को बताती है कि रोलैंड काफी बुरा है लेकिन बॉब गुस्से में उसकी बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं दी था और मैजिकल लिक्विट के बदले मेरियन और डॉन को आजाद करने के लिए राजी हो जाता है अब उस दोरान जब रोलैंड चुपके से राजकुमारी मेरियन के ओपर मैजिकल लिक्विट डाल कर उन्हें हासिल करने की कोसिस करता है तो बॉब उसे ऐसा करते हुए देख लेता और गुस्से में रोलैंड से फाइट करने लगता है उन दोनों के बीच में एक खतनाब फाइट होती है अब वहाँ पर डॉन भी आ गई थी लेकिन रोलैंड डॉन के आते ही उसे बंदी बना लीता है और अपने सारी सैनिकों को हमला करने का आदेश दीता है रोलैंड के सारे टीम के अटेक की वज़े से अब वो कैसल तूटने लगा था वहीं दूसरी तरफ सनी किसी तरह बहुत मुस्किल से सुगर प्लम और भाकी फेरी के पास पहुँचा था जहां पर वो बंदी बनाई गई उन सभी को आजाद कर दीता है अब वो पूरा कैसल गिरने लगा था जिस मौके का फाइदा उठा कर रोलैंड मैरिन को अपने साथ ले जाने की कोसिस करता है लेकिन इसका कोई भी फाइदा नहीं होता क्योंकि मैरिन बाब से अपना पीछा चुड़ा कर कैसल की तरफ वापस आ जाती है अब बाब का वो कैसल पूरी तरह से गिरने वाला था लेकिन वो किसी तरह बहुत मुस्किल से डॉन को गिरते हुए कैसल से बाहर निकाल लाता है और वो खुद उस कैसल के साथ मलबे के नीचे दब गया था डॉन और मेरिन ये देखकर बहुत दुखी होती है क्योंकि उन्हें लगता है कि बाब मारा गया अब वहाँ पर सनी भी आ गया था जो डॉन को सुरच्चित देखकर बहुत खुस होता है और उसे वो गले से लगा लिता है सनी के सच्चे प्यार की वज़े से मैजिकल लिक्विड का असर खत्म हो गया था और अब डॉन भी सनी से प्यार करने लगी थी मेरिन इस समय काफी दुखी थी कि तबी वो आसमान में बाब को उड़ते वे देखती है क्योंकि वो अभी भी जिंदा था और मलबे की नीचे दबने की वज़े से घायल था रोलैन यहाँ पर चुपके से मैरिन के उपर मैजिकल लिक्विड डाल दीता है जिससे उसे लगता है कि अब मैरिन उससे प्यार करने लगेगी लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता और मैरिन रोलैंड को एक जोरदार पंच मारती है क्योंकि अब मैरिन बॉब से सच्चा प्यार करती थी इसलिए मैजिकल लिक्विड का उसके उपर कोई भी असरी नहीं हुआ था अब बॉब और मैरिन समझ चुके थे कि वो दोनों एक दूसरे के लिए बने है और उन दोनों के मिलने के साथ ही फेरी किंगडम और डार्क फॉरिष्ट की दुस्मनी भी खत्मो जाती है और सभी साथ में खुसी से रहने लगते हैं और इसी के साथ ये मूवी यही पर खत्मोती है तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आकन जरूर दबा ले